इंडिया के जीडीपी नंबर्स ने पूरी दुनिया को शॉक कर दिया है।
भारत अभी भी दुनिया की सबसे तेज गति से बढ़ती अर्थव्यवस्था बना हुआ है। आज जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक मौजूदा वित्त वर्ष की पहली तिमाही में ग्रोथ रेट यानी जीडीपी सात दशमलव आठ फीसदी दर्ज किया गया है, जो पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है।
ग्रोथ रेट के साथ इंडिया की इकॉनमी इस वक्त दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी है। इंडिया की इकॉनमी 3.3 ट्रिलियन से भी आगे की निकल चुकी है।
हमारी देखें इकोनॉमिक ग्रोथ कहाँ पे बैठी हुई है, कहाँ पे खड़ी है, अशारिया दो नौ फीसद नौ फीसद है, उनतीस फीसद, अशारिया उनतीस फीसद, इसका मतलब जीरो ही समझें।
भारत ने कमाल कर दिया है। भारत ने जीडीपी ग्रोथ में अमेरिका को, यूके को, जर्मनी को और इवन चाइना को भी पीछे छोड़ दिया है।
हम मुकाबला करते हैं लंदन से, न्यूयॉर्क से, वहाँ महंगाई का ये रेट है। सात ममालिक जिनकी दो गुना हमसे पर कैपिटा इनकम है, वहाँ इन्फ्लेशन हमसे हाफ है।
रखें तो बांग्लादेश के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो इकतीस अरब डॉलर हैं और उसके मुकाबले में Pakistan के ज़खायर नाजरीन सिर्फ चार अरब डॉलर हैं। और इसकी भी अब देखें ये रोल ओवर है, आगे पीछे से हम पकड़ा हुआ है।
देखिए, सबसे पहले हमें ये देखने की ज़रूरत है कि इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग है और ख़ास तौर पे जो हायर एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग है।
7.8% की ग्रोथ रेट के साथ जीडीपी में अप्रैल अप्रैल से लेकर जून तक के डाटा आया है, रिकॉर्ड आया है, जिसके मुताबिक इन सब कंट्रीज को बीट कर दिया भारत ने।
जी तीन लफ्ज हैं जिन पे पूरा मुल्क चलता है। एक इंशाअल्लाह, हर चीज़ अल्लाह पे फेंक दी। दूसरा बुकरा, हर चीज़ टुमारो, आज कुछ नहीं है, हर चीज़ टुमारो।
और हम इस चीज़ में तक, कुछ तकरीबन पंद्रह बीस साल कम से कम पीछे हैं।
अच्छा।
वो ऑलरेडी दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत थी, लेकिन अब लेटेस्ट जो आ रहे हैं फिगर वो लग रहा है कि दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत बनने जा रही है।
अगर हम बात करें Pakistan की तो Pakistan की इकॉनमी दिन ब दिन खसारे का शिकार हो रही है।
दोस्तों, जैसा कि आपने क्लिप में देखा कि भारत के जीडीपी ग्रोथ रेट ने इस वक्त चीन, अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस और जापान को भी पीछे छोड़ दिया है। वहीं Pakistan का जीडीपी ग्रोथ रेट नेपाल और भूटान से भी नीचे है।
लेकिन जो उससे पहले क्वार्टर की थी उसकी थी सिक्स पॉइंट वन थी, ये आई है सेवन पॉइंट एट। तो आप इससे अंदाजा लगाएं कि इंडिया और तेजी से पकड़ा, इसने और स्पीड पकड़ी है जो इस क्वार्टर में। और बाय the way ये फर्स्ट क्वार्टर है इंडिया का, तो इंडिया का फाइनेंशियल ईयर मार्च में एंड होता है, अप्रैल से नया शुरू हो जाता है। तो ये फर्स्ट क्वार्टर है जो अप्रैल से आपका जून के एंड तक जो डेटा आया। दुनिया में फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी का उसका टैग बरकरार है, उल्टा उसने पिछले क्वार्टर से भी ज़्यादा स्पीड पकड़ ली है इंडिया ने। रिसेशन के चार्जेस तो उसके जीरो परसेंट हैं और वो तेज़ी से बढ़ता ही जा रहा है। डेली कोई ना कोई कंपनी आती है। कल मैं कोई न्यूज़ देख रहा था, 42 आईटी हार्डवेयर कंपनीज इंडिया में आई हैं, मतलब उन्होंने एमओयू साइन किए हैं कि अब हम यहाँ पर प्लांट लगाएंगे मैन्युफैक्चरिंग के। आईटी में और भी बहुत चीज़ें होती हैं लैपटॉप मोबाइल के अलावा, तो वो लैपटॉप मोबाइल से अलावा जो जैसे सर्वर बन बनते हैं, सर्किट बोर्ड, मदर बोर्ड वगैरह जो होते हैं, ट्रांजिस्टर्स बनते हैं, ठीक है, तो जो कनेक्टर्स होते हैं, ऐसी कंपनियां 42 कल आई हैं। तो ये ऐसी रोज इंडिया में कुछ ना कुछ हो रहा है, कुछ ना कुछ आ रहा है उनके पास, तो ये उनकी ग्रोथ को भी दिखा रहा है, तो एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रही है, तो वैसी बात है जीडीपी भी बढ़ेगी।
तो मेरे प्रोड्यूसर साहब ने अभी मुझे प्रोग्राम से पहले नंबर दिए हैं कि इंडिया में 4.35 परसेंट, बांग्लादेश में 5.59 परसेंट, Pakistan में 9.2 परसेंट, ये जो लास्ट रिपोर्टेड नंबर है इन्फ्लेशन के। हम मुकाबला करते हैं लंदन से, न्यूयॉर्क से, वहाँ महंगाई का ये रेट है। सात ममालिक जिनकी दो गुना हमसे पर कैपिटा इनकम है, वहाँ इन्फ्लेशन हमसे हाफ है।
शुक्रिया नदीम मलिक साहब, आपको मैं दावत दूंगा कि आप कौमी असम्बली में हर बजट के मौके पे हमारी तकारीर निकलवाएं और हुकूमत की तकारीर निकलवाएं। आज जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट हमने फोरकास्टिंग की हुई है कि हुकूमत के जो इकदाम हैं इनके नताइज क्या होंगे। सवाल यह है कि आज चौथे साल अपनी हुकूमत के एक फ़ाजिल जो वफाकी वज़ीर हैं जो अभी दलाइल दे रहे थे, तो मैं इन्होंने इतनी दफ़ा इंशाअल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो मेरा चला गया ध्यान एक किताब की तरफ जो एक सहाफ़ी थे अमेरिका के, वो मिडल ईस्ट में गए, मैं एक मुल्क का नाम नहीं लूँगा ऐसी उनकी दिल आज़ारी ना हो, तो वो कहते हैं कि मुझे जाके हैरत हुई कि वो मुल्क जो है आईबीएम चला रही है। तो उनसे किसी ने कहा कि आईबीएम पूरा मुल्क चला रही है? उन्होंने कहा जी तीन लफ्ज़ हैं जिन पे पूरा मुल्क चलता है, एक इंशाअल्लाह, हर चीज़ अल्लाह पे फेंक दी, दूसरा बुकरा, हर चीज़ टुमारो, आज कुछ नहीं है, हर चीज़ टुमारो। हम पहले साल सुनते थे बस ये साल मुश्किल, अगला साल ठीक होगा, दूसरा साल आया सुना कि नहीं बस बुकरा, अगला साल ठीक होगा, ये साल गुजार लें। आज तीसरे साल में हमें ये बताया जा रहा है कि चौथा ठीक होगा। तो तीसरा मालिश, कि जब कुछ नहीं होता नेवर माइंड मिट्टी पाओ। <laughs> तो ये हुकूमत भी हमें पिछले चार साल से ट्रक के पीछे बत्ती पे लगाया हुआ है नया Pakistan की। देखिए जो आपने भी निशानदेही की, मदर ऑफ ऑल मिस्टेक्स क्या थी? डिवैल्यूएशन। Pakistan एक लार्जली इंपोर्ट बेस्ड इकॉनमी है। जब आप बगैर सोचे समझे मुल्क की करेंसी को डिवैल्यू करेंगे, अब ये जो दुनिया की बता रहे हैं इन्फ्लेशन, अगर हमने मैसिव डिवैल्यूएशन ना की होती तो शायद उस इंटरनेशनल ग्लोबल इन्फ्लेशन का पार्शियल इम्पैक्ट आता, लेकिन अगर उसका पंद्रह फीसद इम्पैक्ट है ग्लोबल इन्फ्लेशन का, तो उसमें हमने पचासी फीसद इम्पैक्ट डिवैल्यूएशन का डाल दिया है। वो तो हमारा अपना फैसला है, हुकूमत का अपना फैसला है, बगैर सोचे समझे पता नहीं आईएमएफ के कहने ऊपर ऊपर किया है, किसके मशवरे के ऊपर किया है। मेरा ख्याल है कि आज आप देखिए तेल आप इंपोर्ट करते हैं, जब आप डिवैल्यू करेंगे वो महंगा होगा, जब आप तेल महंगा करेंगे, बिजली आप इंपोर्टेड रॉ मटेरियल से लेते हैं, बिजली महंगी होगी, जब बिजली महंगी करेंगे हर चीज़ की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगी।
एक साइकिल है, वो एडअप होती जाती है।
एक साइकिल है। Pakistan की जो इन्फ्लेशन इक्वेशन है उसमें पीओएल और यूटिलिटीज़ का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है, चूंकि ये कॉस्ट पुश फैक्टर्स हैं। जो ही आप इन्हें बढ़ाते हैं उससे एक लहर है, सुनामी है जो महंगाई का आप ट्रिगर कर देते हैं। और जुल्म खुदा का, आज तक सत्तर साल में किसी ने दस रुपए लीटर, बारह रुपए पचास पैसे डीजल का फी लीटर इतना मैसिव इजाफा नहीं किया। These are called in economic policy shocks.
कि मौजूदा आज के दिन जो है हालात व वाक़यात को सामने रखें तो बांग्लादेश के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो इकतीस अरब डॉलर हैं और उसके मुकाबले में Pakistan के ज़खायर नाज़रीन सिर्फ चार अरब डॉलर हैं। और इसकी भी अब देखें ये रोल ओवर है, आगे पीछे से हम पकड़ा हुआ है।
बांग्लादेश माली साल 2023 में उनकी जो इकोनॉमिक ग्रोथ रही है वो पाँच इशारिया तीन है और हमारी देखें इकोनॉमिक ग्रोथ कहाँ पे बैठी हुई है, कहाँ पे खड़ी है, अशारिया दो नौ फीसद, नौ फीसद है, उनतीस फीसद, अशारिया उनतीस फीसद, इसका मतलब जीरो ही समझें। उसके बाद नाज़रीन बांग्लादेश के अंदर जो है 2024 के अंदर उन्होंने जो महंगाई का तहमीना लगाया कि कितनी महंगाई होगी, चार इशारिया छः इशारिया पाँच फीसद, और Pakistan माली साल 2024 में महंगाई का तहमीना इक्कीस फीसद। ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर महंगाई कहाँ पे होगी। बांग्लादेश में नाज़रीन जो फीकस पर कैपिटा इनकम है, जो इंटरनेशनल एक स्टैंडर्ड है, छब्बीस सौ पचहत्तर डॉलर है और हमारी पंद्रह सौ अड़सठ डॉलर है, ये आपके सामने है। बांग्लादेश माली साल 2022 में उन्होंने बावन अरब डॉलर की जो है बरामदात की, उसके मुकाबले में हमारी इकतीस अरब डॉलर की बरामदात थी। उसके बाद बांग्लादेश में इंटर बैंक रेट जो है उनका एक सौ सात टका फी डॉलर है और Pakistan में इंटर रेट आज की तारीख में आप देख रहे हैं कि वो टू एटी सिक्स है।
दोस्तों, आए दिन पाकिस्तानी भारत के साथ कंपैरिजन की बहुत बातें करते हैं, तो मैं आपको एक आंकड़ा बताता चलूं कि भारत का इस वक्त फॉरेन रिजर्व है वो है 600 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा। वहीं अब Pakistan के फॉरेन रिजर्व की बात करें तो लगभग 5 मिलियन डॉलर के आसपास है और ये 5 मिलियन डॉलर भी उन्हें आईएमएफ और चीन से लोन के थ्रू मिले हुए हैं। वहीं डॉलर कंपैरिजन की बात करें तो 82 रुपये के आसपास डॉलर का रेट है। वहीं Pakistan की बात करें तो 325 पाकिस्तानी रुपये का डॉलर हो गया है, यानी कि एक तरह से देखा जाए तो भारत का एक रुपया Pakistan के 4 रुपये के बराबर हो गया है। तो आप देख सकते हैं कि भिखारिस्तान की क्या हालत हो गई है। वहीं भारत की कंडीशन कितनी तेजी से अच्छी हो रही है। वहीं भारत की GDP ग्रोथ रेट को देखकर पूरी दुनिया अनुमान लगा रही है कि इंडिया बहुत जल्द ही थर्ड बिगेस्ट इकोनॉमी बनने वाली है। भारत ने चीन, अमेरिका, जर्मनी और जापान को भी GDP ग्रोथ रेट में पीछे छोड़ दिया है। वहीं Pakistan की GDP ग्रोथ रेट इस वक्त भूटान और नेपाल से भी कम है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले।